हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे आज मैं किचन के कुछ छोटे छोटे टिप्स आपके साथ सेयर कर रहीं जो आपके रोज मर्रा के काम को बेहत ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी अगर आपको मेरा ये व और किचन में तॉलिया नहीं रहता है तो हम अपने कपड़े में हाथ पोश लेते हैं जो कि हमारा कपड़ा फिर गंदा हो जाता है और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है हमें अपने किचन में एक तॉलिया चरूर रखना चाहिए कुछ लोग तो इसे चुनट बनाकर इस तरह से रखना पसंद करते हैं, मगर इससे तॉलिया फैलता नहीं है, और हाथ पोशने में भी दिक्कत आती है, मगर मैं इसे चूड़ी में रखना पसंद करती हूं, इसके लिए मैं एक मेटल की चूड़ी लेती हूं, और तॉलिय के किनारे वाला हिस्सा ले लेती हूं, और उसमें मैं एक सिप्टी पिन लगा देती हूं, आप चाहें तो इसे अच्छी तरह से सिल भी सकते हैं, देखें ये तॉलिया बिल्कुल खुला-खुला सा रहता है, अब इसे मैं आपको हैंग करके और हाथ पोच कर भी दिखाती हूं, कि ये कितनी आसानी से हैंग भी हो जाता है, और इसमें हाथ पोचना भी बहुत ही आसान होता है, क्योंकि ये खुला-खुला सा रहता है, और जब इतॉलिया गंदा हो जाए, तो हम इने इधर-उधर कर देते हैं, या फिर फेक देते हैं, मगर आज इसका मैं बहुत ही अच्छा प्रियोग आपको पताती हूं, इसके लिए हम चलते हैं फ्रेज की तरफ, दोस्तों फ्रीजर में हमारे बर्फ जम जाता है, तो उससे बर्तन निकालने में हमें दिक्कत होती है, क्योंकि उसमें हमारा बर्तन भी चिपट जाता है, मैं इस तरह का बैग हमेशा अपने फ्रीजर में रखी रहती हूं, क्योंकि कभी-कभी हमें आइस पैक की चरूरत पर जाती है, तो मैं इसलिए इसे हमेशा अपने फ्रीजर में रखी रहती हूँ अब मैं बताती हूँ कि चूड़ी का मैं कहां प्रयोग करूँगी अब हम आइस ट्रे निकाल लेंगे और इसके अंदर हम चूड़ी को रख देंगे और उसके बाद हम इसके उपर आइस ट्रे को रख देंगे ऐसा करने से नीचे हमारे ट्रे चिपकेगा नहीं और बहुत ही आसानी से निकल जाएगा इसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी देखिए ये कितनी आसानी से सरक रहा है जब भी आपको ट्रे या डिबबा निकालना हो तो बहुत ही आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं देखिए मैं यहाँ पर भी चूड़ी रख दे रही हूँ ये चूड़ी हमारे काम की नहीं है इसलिए मैं इसे यहाँ पर यूज कर ले रही हूँ कोई भी चीज फेकने से पहले हमें सोच लेना चाहिए कि इसका प्रयोग हम कहां करश रखते हैं देखे किदनी आसानी से ये डिबा रखा गया है अब हम जब भी इसे निकालेंगे तो इसे निकालने में हमें दिक्कत नहीं होगी आई होप आपको ये भी टिप पसंद आई हो आसान सा टिप बताती हूँ उसके लिए आप एक चमज दे लीजे और चमज से आप इसे इस तरह से खोल दीजे देखे इस तरह से इसे आपको खोल देना है अगर आपको तीन चार चाभी भी लगानी हो तो आप एक ही साथ तीन चार चाभी इसमें आसानी से लगा सकते हैं देखे जैसे मैं लगा रही हूँ, पहले हम इसमें एक चाबी को डाल देंगे और उसी के साथ ही हम दोनों तीनों चाबी डाल देंगे, देखे जैसे मैं कर रही हूँ, आपको वीडियो में आसानी से दिख रहा होगा, पहले हम सारी चाबीयों को एक साथ डाल देंगे, और फ काम भी आसान हो जाएगा आई होप आपको मेरी ये टिप अच्छी लगी होगी ये मेरी आजमाई हुई टिप है आप इसे जरूर फालो करिएगा तो चलिए चलते हैं दूसरी यूसफुल टिप की तरफ देखिए चाबिया कितनी आसानी से एक ही साथ चली गई है इस चमच की मदद से तो चलिए चलते हैं दूसरी यूसफुल टिप की तरफ दोस्तो इस तरह के स्टील के बरतन तो सभी के घरों में रहते होंगे जिस पर कॉपर लगा रहता है इसको साफ करने के लिए हमें पितामरी मगानी पड़ती है जो की काफी महनी मिलती है मैं आपको बेहत ही आसान सा टिप बता रही हूँ आप नीबू का एक टुकडा ले लीजे ये काफी बड़ा था इसलिए मैंने इसका वन फोट नीबू का टुकडा लिया है अब आप इसके उपर नमक डाल दीजे नमक डालने के बाद आप नीबू से इसकी सफाई करिए आपको पता ही नहीं चलेगा कि इसे मैंने नमक से साफ किया है लगेगा कि पितामरी से ही ये साफ हुआ है देखे तुरंत ही ये कितनी अच्छी तरह से साफ हो गया आपको रिजल्ट तुरंत ही दिख रहा होगा मैंने वीडियो स्किप नहीं किया है आप इसे देखे ये कितनी अच्छी तरह से साफ हो जा रहा है अगर आपको लगता है कि नमक कम है तो आप इसमें थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं और नीबू से इसे अच्छी तरह से रगर-रगर कर साफ कर दीजे आप देखेंगे कि आपका कॉपर फिर श्रे उसी तरह से चमकने लगा है मुझे थोड़ा सा नमक कम ल नहीं किया है देखें ये कॉपर कितनी अच्छी तरह से चमकने लगा है अब मैं आपको इसको धुल कर भी दिखाओंगी कि ये कितनी अच्छी तरह से चमक रहा है आई होप आपको मेरी ये टीप पसंद आई होगी देखें इसे मैं आपको धुल कर दिखा रही हूं और हमा वमारा सिलेंडर खाली हो जाता है तो जहां हम इसे रखते हैं उस जगह पर मुर्चा लग जाता है और वो देखने में अच्छा नहीं लगता है मैं dział इसे हटा सा तरीका बता रही हूं पहले हम गैस को जला लेंगे और उस पे हम रख देंगे थोड़ा सा पानी आप सोच रहे होंगे कि हम चाय क्यों बना रहे हैं मगर हम चाय नहीं बना रहे हैं अब हम इसमें डालेंगे एक चमल चाय पती और इसे हम अच्छी तरह से खौला लेंगे ज स्क्रबिंग का बहुत ही अच्छा काम करता है और इसे मुर्चा भी बहुत ही अच्छी तरह से निकल जाता है अब जो ये हमने चैपत्ती का पानी खोलाया है उसे हम इसके उपर डाल देंगे और ले लेंगे एक स्क्रबर आप चाहे स्क्रबर लीजे या फिर आपके पास पर सिलेंडर भी रखा हुआ था ये बिल्कुल साफ हो जाएगा अगर आपको नमक कम लग रहा है तो इसमें आप थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं और स्क्रबर की मदद से इसे अच्छी तरह से साफ कर लीजे दोस्तों आप मेरी वीडियो की सहर किस देश से देख रहे है मुझे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताईएगा मैं इस पर नमक थोड़ा सा और डाल दे रहे हूँ और स्क्रबर की मदद से इसे मैं अच्छी तरह से साफ कर लूँगी और फिर इसे हम सुखे कपड़े से पोज देंगे आप देखेंगे कि आपको लगे गा ही नहीं कि यहा मैं इसे आपको सुखे कपड़े से पोज कर दिखाती हूँ दोस्तों दिपावली का समय है तो हम हर जगा सफाई करना पसंद करते हैं तो आप इस छोटी छोटी चिप से अगर अपने घर की सफाई करेंगी तो आपका मेहनत भी बचेगा और आपके पैसे की भी बचत होगी अब इसे हम सुखे कपड़े से पोज देंगे देखें कि इस तरह से हमें इसे सुखे कपड़े से पोज देना है आप देखेंगे कि ये कितनी अच्छी तरह से साफ होगी और इसका मुर्चा भी बिलकुल खतम हो गया है और आपका जगह भी कितना चमकने लगा है लगी नह वोचिं!